हेलो स्टूडेंट्स, मैं PS Kushwaha, lecturer, department of mechanical engineering, Hewett polytechnic Lucknow, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के हमारे इस लेक्चर में हम लोग Production Management, उसका chapter number two, inspection and quality control में जितने भी टॉपिक हम पढ़ चुके हैं, अब उसके आगे हम पढ़ेंगे। और आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं ये वैसे भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है और मैं समझता हूँ कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक ये महत्वपूर्ण टॉपिक होगा। So let us see what topics we are going to cover in today's lecture number six. So this is the outcome of this lecture. The first outcome of this lecture is acceptance quality level. Acceptance quality level, इसको शॉर्ट में AQL कहते हैं, AQL। तो हम ये जानेंगे कि एक्सेप्टेंस क्वालिटी लेवल क्या है और इसका इस्तेमाल क्या है या ये इसका सेंसेस क्या है और ये किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा आज का जो आउटकम रहेगा LTPD, lot tolerance percentage defectives, इसको शॉर्ट में LTPD कहते हैं और ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है for the discussion, for the interview and for the sampling error. These two terms AQL and LTPD are widely used. Next, we will be uh, studying the two type of risk, and that is the producer's risk and other is the consumer's risk. Producer risk यानी जो निर्माण करता है, जो निर्माता है, जिसने बनाया है, जो मैन्युफैक्चरर है, उसका कुछ रिस्क इन्वॉल्व रहता है और एक कंज्यूमर का रिस्क होता है, उसको भी आज हम डिटेल्स में पढ़ेंगे। And the most importantly, the next outcome of this lecture is OC curve. OC से पूरा नाम बनता है operating characteristic curve, OC curve. तो हम ये जानेंगे कि ये क्या चीज़ें होती हैं और आज के लेक्चर में हम इस लेक्चर पे इन चीज़ों को कवर करेंगे। AQL, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि AQL का जो पूरा नाम है वो है acceptance quality level. So AQL is the topic which is acceptance quality level में 100% ये क्या है, हम इसको पहले समझने की कोशिश करते हैं। सपोज करिए आप एक कंपनी में काम कर रहे हैं और उस कंपनी में कनेक्टिंग रॉड की मैन्युफैक्चरिंग होती है और कनेक्टिंग रॉड की मैन्युफैक्चरिंग के बाद वो कनेक्टिंग रॉड आप जिस कंपनी में हैं उसको बना रहे हैं और किसी मोटरसाइकिल के किसी भी मैन्युफैक्चरर को आप कनेक्टिंग रॉड मैन्युफैक्चर करके सप्लाई करते हैं, वो अपने एंड पे फिर क्रैंक शाफ्ट के साथ और क्रैंक पिन के साथ असेंबली कर देगा। आपकी कंपनी को कनेक्टिंग रॉड मैन्युफैक्चरिंग का ऑर्डर मिला हुआ है। अब देखिए समस्या कहाँ पर आती है। अगर आपने कनेक्टिंग रॉड का 100% inspection किया कि साहब जितनी कनेक्टिंग रॉड हम बनाएँगे सब की सब कनेक्टिंग रॉड हम inspection करेंगे, small dia, big dia, length, thickness, roundness, उसके, उसकी, पर, उसकी जो पैरेललिज्म है दोनों सरफेसेस के बीच में, और डायमीटर की ओवेलिटी, जितने भी पैरामीटर्स होते हैं। फिर कनेक्टिंग रॉड में ट्विस्ट एंड बेंड का भी एक ये ऑप्शन होता है कि ये बेंड या फिर एक ट्विस्ट कनेक्टिंग रॉड में इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। कभी मौका मिलने पे कनेक्टिंग रॉड के विषय में आपको डिटेल्स में बताएँगे। सो, अगर हम ये सोचें कि साहब कनेक्टिंग रॉड के हर पीस का inspection करें, so this is not possible. So 100% inspection किसी भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में जहाँ मास प्रोडक्शन हो रहा हो, 100% inspection कभी भी एडवाइसेबल नहीं है। फेट ऑफ the lot, अब हम क्या करेंगे, सैंपलिंग करेंगे। हमने सैंपल inspection पढ़ा था और सैंपल inspection में हम बड़े से लॉट के छोटा सा सैंपल निकालते हैं और सैंपल को फिर हम इंस्पेक्ट कर लेते हैं। सो, अब लेकिन पूरे लॉट का जो भाग्य है वो इस बात पर निर्भर करता है कि पूरे लॉट में से जगह जगह से जो हमने सैंपल निकाले, 100 पीस में मान लीजिए हमने 10 पीस का सैंपल निकाला, वो हमने क्या एक जगह से निकाल लिया या हमने जगह जगह से निकाला, पीछे से भी निकाला, आगे से निकाला, ऊपर के भी पीस उठाए, 4-5 पीस उठा के नीचे से भी पीस उठाए। अगर हमने इस तरह के रैंडम सैंपलिंग करी है जो कि पूरे लॉट का रिप्रेजेंटेशन हमको बताएगा, पूरे लॉट का के बारे में हमको जानकारी देगा, सो पूरे लॉट का जो भाग्य है वो इस पे निर्भर करेगा कि हमारे पीस में जो 10 पीस मेरे हाथ में आए हैं सैंपल के रूप में, वो ओके होते हैं या फिर वो रिजेक्ट होते हैं। तो AQL में जो देखिए प्रोबेबिलिटी क्या कहती है, theory of probability suggest that there exist sampling error. तो हम जब भी सैंपलिंग के प्रोसेस से inspection करते हैं तो प्रोबेबिलिटी ये कहती है कि कुछ ना कुछ सैंपलिंग में एरर रह जाती है। देखिए आपने 100 पीस में 10 पीस चेक किए, बिल्कुल ठीक बात है, 10 पीस आपने बहुत अच्छे से चेक कर लिए, परंतु फिर भी आपने 90 पीस चेक नहीं किए हैं और इस बात की संभावना है कि उन 90 पीस में से कुछ एक या दो पीस डिफेक्टिव चले जाएँ। So it is based on the probability and we suggest that there may be some type of sampling error. Sampling error cannot be eliminated, ठीक है, हम सैम्पलिंग एरर को एलिमिनेट नहीं कर सकते and we have to live with it, हमें इसको एक्सेप्ट करना ही होगा कि उसमें कुछ ना कुछ एरर की संभावनाएँ बनी रहती हैं। Producer and the consumer have to take certain amount of risk. तो चूँकि सैम्पलिंग में एरर होती है तो प्रोड्यूसर को यानी जो निर्माता है, मैन्युफैक्चरर है, कंज्यूमर यानी कस्टमर जो हम लोग हैं, हमें कुछ ना कुछ रिस्क उठाना पड़ता है। सो, अब हम डिफिनीशन पे आते हैं। AQL की डिफिनीशन देखिएगा। A small percentage of defective pieces in a lot, किसी लॉट में बहुत छोटा सा परसेंटेज ऑफ पीसेस अगर उस लॉट में है, and which a customer is willing to accept, और यदि कस्टमर उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, so it is called the acceptable quality level. तब हम इसको AQL, acceptable quality level कहते हैं, AQL। यानी अगर मान लीजिए एक लॉट में 100 के लॉट में से कस्टमर को पता है कि इसमें डेढ़ परसेंट, वन पॉइंट फाइव परसेंट इसमें पीसेस डिफेक्टिव हो सकते हैं, और कस्टमर इस बात के लिए तैयार है कि हम इसको फिर भी एक्सेप्ट कर ले रहे हैं। So this is called the AQL level for that particular lot. So this is known as the, uh, this is the definition and this is the sense of the, uh, AQL कि AQL यानी कस्टमर कह रहा है सर इतना हम ले लेंगे, ये हमारे लिए स्वीकार है, इसको हम, और ये खुशी खुशी लेने के लिए तैयार है। डेढ़ परसेंट दो परसेंट अगर इसमें रिजेक्शन है, डिक्लेयर्ड है, फिर भी वो कह रहा है कि हम इतना ले लेंगे, लेकिन एक बार आप सैम्पलिंग चेक, रैंडम सैम्पलिंग से inspection कर लो, रिपोर्ट देख लो, और अगर वो दो परसेंट के भीतर है तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे। So this is called the AQL for that particular lot. अगला टॉपिक रहेगा LTPD। जैसा कि बीच में आप देखेंगे इसका पूरा नाम लिखा हुआ है लॉट टॉलरेंस परसेंटेज डिफेक्टिव। जब कस्टमर ने ये कहा कि साहब हम दो परसेंट तक का अगर इसमें डिफेक्ट है तो मेरे लिए स्वीकार है, ओके। मान लीजिए दो से छह परसेंट तक मामला है और किसी सैम-, किसी लॉट के सैंपल में से ये पकड़ में आया कि साहब चार परसेंट इसमें पीसेस जो है डिफेक्टिव है, अब क्या होगा? तो आप कहेंगे चूंकि कस्टमर ने तो अपना AQL बताया था कि सब हम दो परसेंट तक एक्सेप्ट कर लेंगे, चार परसेंट पे तो रिजेक्ट हो गया, बिल्कुल ठीक बात है, चार परसेंट पे लॉट रिजेक्ट भी हो जाएगा। फिर भी कस्टमर को मान लीजिए मटेरियल की रिक्वायरमेंट बहुत अर्जेंसी है और वो चाहता है कि चलिए साहब छह परसेंट तक भी अगर इसमें रिजेक्शन है तो हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। यानी कस्टमर के एक्सेप्टेंस की अगर हम कहें कि कस्टमर कहां तक जा सकता है मटेरियल को एक्सेप्ट करने के लिए, कितना वो रिजेक्शन एक्सेप्ट कर सकता है, तो उसको हम LTPD lot tolerance percentage defective कहते हैं। सो डिफिनेशन देखते हैं। अ कस्टमर, थोड़ा सा इसका वो चेंज कर लेते हैं। Customer depending upon the requirement can specify a percentage of defectives. Customer अपने आवश्यकता के अनुसार, अगर ज्यादा आवश्यकता है कम आवश्यकता है, वो बता सकता है कि हम कहां तक रिजेक्शन को स्वीकार कर सकते हैं, and beyond which he is not ready to accept. देखिए AQL से इसको कंफ्यूज मत होइएगा। AQL तो यह था कि साहब दो परसेंट है तो हम ले ही लेंगे, कोई समस्या नहीं।
फिर उसने कहा कि अच्छा ठीक है साहब, छह परसेंट तक भी रिजेक्शन है और हमको चूंकि माल की जरूरत भी है तो हम छह परसेंट तक वाला भी ले लेंगे, लेकिन हो सकता है सामान्य परिस्थितियों में वो छह परसेंट वाला नहीं ले। सो ये एल टी पी डी हो जाएगा। इसको हम एक तरह से एक्सेप्टेंस के कस्टमर के, अ, परसेप्शन में वो कहाँ तक माल एक्सेप्ट कर लेगा उसकी हम अपर लिमिट भी कह सकते हैं। So LTPD is the upper limit of the percentage defective that a customer is willing to accept. बिल्कुल ठीक बात है। Customer wants lot quality better than और इक्वल टू AQL। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है कि कस्टमर जो है वो वैसे तो AQL से, AQL या AQL से बढ़िया माल चाहता है, दो परसेंट हो या दो परसेंट से कम हो वो हम चाहते हैं, लेकिन कुछ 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 परिस्थितियों में वो LTPD तक के माल को एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन LTPD से ज्यादा परसेंटेज अगर डिफेक्टिव आता है, मान लीजिए छह परसेंट से भी ज्यादा है, तो वो किसी भी सूरत में एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। तो कस्टमर के एक्सेप्टेंस की जो अपर लिमिट है उसे हम LTPD कहेंगे। रिस्क क्या है फिगर में देखिए जरा, ये कितना इसमें रिस्क है। एक व्यक्ति यहाँ पे खड़ा है और किसी भी समय वो यहाँ पर गिर सकता है। It is risk. ये रिस्क दोनों के लिए होता है। तो चांसेस are there. अब देखिए लॉट में से हमने सौ पीस में से कई जगह से हमने दस पीस निकाल लिए, दस की पीस की चेकिंग करेंगे। अब दस पीस हम चेक कर रहे हैं, दस पीस में कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं किसी ना किसी पीस में रिजेक्शन आ सकता है। तो अगर रिजेक्ट हो गया, एक पीस पे रिजेक्ट आ गया तो लॉट रिजेक्ट हो गया। अब लॉट अगर तीन पीस मान लें आ गए तो लॉट रिजेक्ट हो गया। अब लॉट अगर रिजेक्ट हो गया तो इसका मतलब ये हो गया कि, अ, ये कस्ट, ये जो मैन्युफैक्चरर है, जो प्रोड्यूसर है, उसके लिए वह कहेगा मेरा पूरा लॉट रिजेक्ट हो गया। ये भी तो संभव है कि आपने सौ पीस पे से दस पीस का सैंपल निकाला और जहां जहां से एक यहाँ से एक यहाँ से अलग अलग जगहों से उठाया और आपके हाथ में जो दस पीस सैंपल के रूप में आए उसमें से सारे ठीक निकल गए और जो खराब वाले पीस दो चार पड़े थे वो आपके हाथ में आए ही नहीं। तो इसमें किसका रिस्क हो गया? कस्टमर का रिस्क हो गया कि उसमें खराब वाले लॉट वाला भी माल आगे चला जाएगा। सो इसी को यहाँ पर हम लोग रिस्क कहते हैं, क्योंकि रिस्क जो है वो सैंपलिंग करने में जब हम प्रोसेस करते हैं, सैंपलिंग inspection करते हैं, तो ये रिस्क आना स्वाभाविक है और ये रिस्क, अ, कस्टमर को भी उठाना पड़ता है, कस्टमर को और मैन्युफैक्चरर को भी ये रिस्क उठाना पड़ता है। सो, सैम्पलिंग एरर में ये, अ, सिचुएशन बहुत कॉमन है कि there may be situation that bad bad lot may be accepted by the customer and even good lot may be rejected by the customer, and it depends because of the at a random sample में कौन सा पीस हमारे हाथ में सैंपल inspection के रूप में आ गया।
Now the producers risk. अब देखिए रिस्क यहाँ पे दो तरह के होते हैं। प्रोड्यूसर रिस्क, निर्माता का क्या इसमें रिस्क होता है? तो निर्माता का रिस्क ये होता है कि हमने साहब बनाया, हमने लॉट भेजा, एक हज़ार पीस का हमने कनेक्टिंग रॉड का लॉट भेज दिया और एक हज़ार पीस के कनेक्टिंग रॉड में उन्होंने चालीस पीस का एक सैंपल उठाया एट अ रैंडम, पूरे लॉट में से, अलग अलग बिन्स में से, अलग अलग डब्बों में से चालीस पीस का सैंपल उठा लिया, दो इस डब्बे से, दो इस डब्बे से, चार उस डब्बे से, एक ऊपर से, एक नीचे से, अलग अलग। अब इसमें प्रोड्यूसर का रिस्क ये है कि मेरे हाथ में सैंपल के रूप में चालीस पीस उठाए, उसमें से मान लीजिए ऐसे ऐसे पीस आ गए बीस पीस पच्चीस पीस जो खराब थे, जिनमें कोई ना कोई पैरामीटर, कोई ना कोई डायमेंशन में एरर थी, और हमने पूरा का पूरा हजार का लॉट रिजेक्ट कर दिया कि आप ले जाइए भाई इसको और इसको रिवर्क करिए, इसको दोबारा चेक करिए, हंड्रेड परसेंट inspection करिए और हंड्रेड परसेंट inspection के बाद सुनिश्चित हो लीजिए कि अब जो आप पीस हमको भेजेंगे वो ठीक पीस भेजेंगे। So this is known as the producer's risk. A probability exists that a lot having good components and even better than the acceptable quantity may be rejected. हो सकता है वो जो बीस, पंद्रह, बीस पीस निकले, इसके अलावा उस पूरे एक हजार में सारे पीस ठीक थे, लेकिन ये संभव है कि मैं सैंपल के समय मेरे हाथ में वही पीस आया जो खराब पीस था। प्रोड्यूसर के रिस्क को नॉर्मली हम लोग ओसी कर्व में अल्फा से डिनोट करेंगे। And it happens due to the selection of the bad components during the random sampling. तो रैंडम सैंपलिंग के समय जब हम करते हैं तो हमारे हाथ में अगर बैड कंपोनेंट्स ही हमारे हाथ में आ गए तो फिर तो लॉट रिजेक्ट हो ही जाएगा। It is known as the producer risk या मैन्युफैक्चरर का रिस्क उसको हम कहते हैं। नॉर्मली जो मैन्युफैक्चरर का रिस्क होता है इसका परसेंटेज लगभग पाँच परसेंट के आसपास होता है। So producers have to take about five percent of इसको रिजेक्शन को, उनको रिस्क उनका हमेशा बना रहता है। और hence five percent lot better than A Q L may be rejected. हो सकता है कि पूरे सौ पीस में केवल दो ही पीस खराब थे और जबकि दो, दो पीस हमारा ए क्यू एल था, लॉट ये ओके हो जाना चाहिए क्योंकि कस्टमर ए क्यू एल दो परसेंट था, उसने कहा ही था कि दो परसेंट तक खराब है तो हमको दे देना, ये हमको एक्सेप्ट है। हो सकता है फिर भी हमने सैंपल उठाया और सैंपल में पांच पीस ऐसे ही आ गए हमारे हाथ में जो पहले से ही जो खराब थे, तो ये प्रोड्यूसर के खाते में चला जाएगा कि साहब आपका रिस्क, आप इसको लॉट को ले जाइए। सो ये एक तरह से सैंपल की एक फीचर है, सैंपल का एक चारित्रिक गुण होता है कि सैंपल उठाते समय हमारे हाथ वही पीस आ गए जो खराब थे, तो it is a producer risk. और प्रोड्यूसर के रिस्क को हम लोग सामान्यतः पाँच परसेंट लेते हैं।
Now it is the consumers risk. अब देखिए यहाँ पे कंज्यूमर है और कंज्यूमर अपना सर पकड़ के बैठा है, उसका कुछ लैपटॉप खराब हो गया या उसका हेडफोन खराब हो गया या उसकी स्कूटी खराब हो गई और कंज्यूमर का यहाँ पर रिस्क इन्वॉल्व हो रहा है। कंज्यूमर के रिस्क को हम लोग बीटा से डिनोट करते हैं। अब यहाँ पे कंज्यूमर का मामला क्या है कि बोले साहब 100 पीस में आपने 10 पीस का सैंपल लिया, पीसेस उसमें मान लीजिए 100 पीस में 18 पीस खराब है, आपने जो 10 पीस का सैंपल लिया उस पर आपके हाथ में वही पीस आ गए जो सारे के सारे अच्छे पीस थे। तो क्या होगा, एक बैड लॉट आप एक्सेप्ट कर लेंगे और उसके बाद जैसे सर पकड़ के बैठे आप भी सर पकड़ के बैठ जाएँगे। सो ए प्रोबेबिलिटी एग्जिस्ट, ऐसी संभावना बनती है that a lot having bad component, ऐसा लॉट जिसमें खराब कंपोनेंट है, and even worse than the LTPD, हो सकता है एलटीपीडी जो 6% तक कस्टमर ने कहा था चलो वहाँ तक ले लेंगे, उतने भी उससे भी ज्यादा है, लेकिन हो सकता है वैसा लाट फिर भी आप एक्सेप्ट कर लें क्योंकि रैंडम सैंपलिंग में आपके हाथ में खराब पीस वाले खराब पीस आपके हाथ में आए ही नहीं। And it may happen due to the selection of the good components during the random sampling. तो रैंडम सैंपलिंग के समय ये संभावना बन जाती है। It is known as the consumer's risk and usually taken as the 10%. तो कंज्यूमर का रिस्क 10% लिया जाता है और जबकि प्रोड्यूसर का रिस्क जो है, देख लीजिए यहाँ पे लिखा है, प्रोड्यूसर का जो रिस्क है वो नॉर्मली 5% लिया जाता है। And 10% lost lots worse than the LTPD may be accepted, ये कंज्यूमर का रिस्क रहता है। Now the OC curve, आज के लेक्चर का the very important topic the OC curve. हम पहले ओसी कर्व देखते हैं है क्या। ओसी कर्व में देखिए ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस पे हमने प्रपोर्शन डिफेक्टिव बनाए हैं, यानी ये है परसेंटेज डिफेक्टिव। हमारे लॉट पे कितने परसेंटेज तक, अ, मटेरियल अगर डिफेक्टिव है तो डिफेक्टिव परसेंटेज को हमने एक्स एक्सिस पे दिखाया है। वाई एक्सिस पे हमने दिखाया है प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सेप्टेंस, किसी लॉट के स्वीकार होने की प्रायिकता क्या है, probability of acceptance of a lot. और यहाँ पर उस लॉट में कितने परसेंट डिफेक्टिव माल है उसको हमने यहाँ पे एक्स पे दिखाया है, और वाई एक्सिस पर हमने उस लॉट के, अ, एक्सेप्ट होने की प्रोबेबिलिटी को दिखाया है। एक बड़ी कॉमन सी बात है, अगर यहाँ पे परसेंटेज डिफेक्टिव कम है, लॉट में डिफेक्ट कम है, तो लॉट के एक्सेप्ट होने की प्रोबेबिलिटी सर्वाधिक रहेगी। तो देखिए यहाँ पर अगर जीरो है यहाँ पर, अ, डिफेक्टिव, तो 100% is the probability कि वो लॉट एक्सेप्ट हो जाएगा। क्योंकि प्रोबेबिलिटी को हम लोग, अ, 1 से ज़्यादा नहीं होती तो यहाँ पे 1 लिखा हुआ है, और अगर परसेंटेज में कहेंगे तो 100% लॉट will be accepted.
जैसे जैसे यहाँ पे देखेंगे, जैसे जैसे डिफेक्ट का परसेंटेज बढ़ता जाएगा, देखिए जैसे जैसे डिफेक्ट का परसेंटेज बढ़ता जाएगा वैसे वैसे एक्सेप्टेंस का परसेंटेज घटता जाएगा, एक्सेप्टेंस की प्रोबेबिलिटी घटती जाएगी। तो ये जो आप देख रहे हैं पर्पल कलर में जो ग्राफ बना हुआ है, this is a typical OC curve. ये ओसी कर्व सामान्यतः इसी शक्ल का बन के आता है और ये प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे बनता है। और यहाँ पर ये देखिए अल्फा दिया हुआ है, जिसको हमने यहाँ पर याद होगा आपको, इसको हमने प्रोड्यूसर का रिस्क कहा था अल्फा, जो कि पाँच परसेंट होता है। और ये यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बीटा, यानी कंज्यूमर का रिस्क है। ये है AQL, acceptance quality level, ये है AQL, ये यहाँ पे AQL है। और AQL में हमने यहाँ पे बता रखा है AQL के बारे में कि ये दो परसेंट मान लीजिए AQL, AQL हमारा दो परसेंट है और ये LTPD, तो मान लीजिए दो परसेंट हमारा AQL है और ये हमारा सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है। यानी कस्टमर कह रहा है कि अगर लॉट में दो परसेंट से कम रिजेक्शन है तो लॉट हमें स्वीकार है, कोई समस्या नहीं, लॉट हमको भेज दीजिए, पूरा पेमेंट ले जाइए। फिर कस्टमर ने कहा कि अगर लॉट में छह परसेंट से ज्यादा रिजेक्शन है तो मुझे बिल्कुल भी स्वीकार नहीं है, आप अपना माल वापस ले जाइए, पैसा ऐसा तो नहीं मिलेगा। तो छह परसेंट, साढ़े छह परसेंट तक ये LTPD अगर साढ़े छह परसेंट कस्टमर ने बताई है तो यहां तक इसके बाद वो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेगा। दो परसेंट तक वो एक्सेप्ट कर ही लेगा। दो से साढ़े छह परसेंट का जो जोन है, जो बीच का जोन है, इस जोन में कस्टमर ले भी सकता है माल या कस्टमर हो सकता है माल एक्सेप्ट ना भी करे, दोनों संभावनाएं रहती। अब यहां पर जरा हम ये देखें कि ये, ये काली काली लाइन क्यों बनी हुई है, ये जरा इसको देखा जाए क्या है मामला। सो this line, this line, यहां आ गए हम लोग और इसको रब कर दिया, जरा रब कर देते हैं तो हम लोग बात को आगे बढ़ाएंगे। ये जो ओसी कर्व है, इस ओसी कर्व में जो ये ब्लैक वाली लाइन है, ये वाली लाइन, ये है आइडियल ओसी कर्व। देखिए लिखा हुआ है, आदर्श स्थिति में ऑपरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक कर्व एक आयत की भांति होता है, एक रेक्टेंगल जैसा दिखाई पड़ता है। जबकि प्रैक्टिकली ओसी कर्व ऐसा कर्व होता है पर्पल वाला, लेकिन आदर्श स्थिति में इसको हम ऐसा कर्व कहते हैं। हालांकि हम सब जानते हैं कि आदर्श स्थिति होती नहीं है। तो ऐसा होता कब है? आदर्श स्थिति में कस्टमर ने अपना AQL यहाँ पे बता दिया। अब यहाँ पे हमने पीछे माना था कि यहाँ पे जो परसेंटेज है सपोज करिए यहाँ पर ये दो परसेंट है, तो दो परसेंट तो ये एक हो गया। तो कस्टमर ने कहा भाई दो परसेंट तक अगर रिजेक्शन है तो हमें मटेरियल एक्सेप्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, तो probability of acceptance a lot is hundred percent, hundred percent कब तक? दो परसेंट तक। तो यहाँ पे मान लीजिए पॉइंट फोर है, पॉइंट फाइव है, वन है, वन पॉइंट फाइव है, वन पॉइंट एट है, कि दो परसेंट तक कोई दिक्कत नहीं, सारे लॉट एक्सेप्ट हो जाएंगे। तो ग्राफ आपका बिल्कुल ये हॉरिजॉन्टल चलेगा ऐसा जैसे चल रहा है। और दो परसेंट के बाद आपका ग्राफ नीचे आ गया, यानी अगर दो परसेंट से अगर टू पॉइंट वन परसेंट भी रिजेक्शन है अगर लॉट में, तो लॉट एक्सेप्ट नहीं होगा और उसके एक्सेप्ट होने के प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाएगी। तो आदर्श स्थितियों में ये ग्राफ एक रेक्टेंगल होता है, लेकिन व्यवहारिक परिस्थितियों में ग्राफ रेक्टेंगल नहीं होता। तो आपको जब भी पेपर में आएगा तो आपने ये रेक्टेंगल भी एक्सप्लेन करना है और आपको ये पर्पल वाला जो ग्राफ जो टिपिकली जैसा होता है उस दोनों, इन दोनों को आपने एक्सप्लेन करना है। हम देखते हैं यहाँ लिखा क्या है। So OC curve is also known as the probability curve. देखिए इसका नाम एक और है, प्रोबेबिलिटी कर्व भी इसको कहते हैं, which shows the probability of accepting lots with various percentage defect. तो एक्स एक्सिस पे वेरियस टाइप के परसेंटेज डिफेक्ट दिखा देते हैं और वाई एक्सिस पे हम probability of acceptance of a lot दिखाते हैं। Hence, uh, graph is drawn between probability of acceptance y axis पे and percentage defective x axis पे होता है। It represents the performance of a sampling plan over the wide range of quality. तो ये सैम्पलिंग प्लान के लिए हम लोग इसको बनाते हैं, तो काफी रेंज, काफी रेंज में इसको इस्तेमाल करते हैं। It shows, अब इस ग्राफ में क्या-क्या बातें होती हैं। पहली चीज प्रोड्यूसर का रिस्क अल्फा, ये ऊपर बना हुआ है अल्फा। कंज्यूमर का रिस्क बीटा, ये यहाँ पे नीचे बना हुआ है। AQL जिसको हमने दो परसेंट माना था, एंड, uh, LTPD जिसको हमने यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट माना था। तो ये सारी बातें हम लोग इसमें दिखाते हैं। Ideal OC curve is a rectangle. All lots within AQL will be accepted. AQL के अंदर तो सब एक्सेप्ट हो जाएगा एंड अदरवाइज रिजेक्टेड, या उसके बाद वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। So it is a typical, uh, OC curve difference with ideal OC curve. तो हमने बात दोनों तरह के कर्व को हमने यहाँ पे सीख लिया। ऑपरेटिंग ओसी कर्व में देखिएगा एग्जाम्पल यहाँ पे लिया हुआ है। हम ग्राफ को पहले पकड़ लेते हैं। तो ये वाई एक्सिस पे प्रोबेबिलिटी है, जीरो, दस, पच्चीस, पचास, पचहत्तर, पचानवे, सौ परसेंट की प्रोबेबिलिटी। एक्स एक्सिस पे परसेंटेज डिफेक्टिव है लॉट में, zero, one, two, three, four, five, ये वाला कर लेते हैं, Six, seven, eight and so on, ये परसेंटेज डिफेक्टिव है। और ये एक टिपिकल हमने ये ग्राफ बना रखा है। और ये ऊपर अल्फा दिया गया है प्रोड्यूसर का रिस्क, जो कि नॉर्मली पाँच परसेंट लिया जाता है। ये यहाँ पे हमने बीटा दिया गया है जो कि कस्टमर का रिस्क होता है। AQL यहाँ पर हमने दो परसेंट माना है, ये यहाँ पर AQL है गुड लॉट के लिए, जिसको हम जीरो से लेकर अगर दो परसेंट तक डिफेक्टिव है लॉट में, इसको हम अच्छा लॉट मानेंगे, इसको दो परसेंट कह देंगे AQL। साढ़े छह परसेंट ये यहाँ पे हमारे लिए LTPD हमने तय किया हुआ है, ये इसके बाद लॉट बिल्कुल रिजेक्ट हो जाएगा। रही बात दो से लेके साढ़े छह परसेंट के बीच में, इसको इनडिफरेंट जोन कहते हैं, इनडिफरेंस जोन, यानी इसमें कस्टमर के नीड, कस्टमर की रिक्वायरमेंट, कस्टमर की अर्जेंसी, कस्टमर की इमरजेंसी, कस्टमर की न, उसके यहाँ प्रोडक्शन आगे ठप तो नहीं पड़ रहा है, उन सब के ऊपर निर्भर करता है कि वो इसके बीच में माल लेगा या नहीं लेगा। लेकिन भाई साढ़े छह परसेंट LTPD की बात तो बिल्कुल नहीं लेगा। तो अब देखिए इसमें अगर कह रहा है कि AQL अगर दो परसेंट है तो सारा का सारा लॉट आपका एक्सेप्ट हो जाएगा। तो यहां से यहां तक में आते हैं, ग्राफ देखिए यहां पर आ रहा है, तो वाई एक्सिस पे जब ग्राफ को हम यहां से हम वर्टिकल लाइन खींच लें और ग्राफ को यहाँ टच किया, यहाँ से चले गए वाई एक्सिस पर पिचानवे आया, यानी कि दो परसेंट अगर डिफेक्ट है तो लॉट के एक्सेप्ट होने की प्रोबेबिलिटी 95% होगी। So 95% is the probability of the acceptance of a lot at AQL of the 2%. That means lot 95% probability तो एक्सेप्ट होने की हो गई ना, तो फिर प्रोड्यूसर की रिस्क कितनी बची? प्रोड्यूसर की रिस्क बची केवल पांच परसेंट। तो पांच परसेंट प्रोड्यूसर का रिस्क है तो उसकी लॉट रिजेक्ट हो जाए, क्योंकि मेरे हाथ में सैंपल उसका खराब वाला ही पीस आ जाए। अदरवाइज जीरो से लेकर दो परसेंट में ninety five percent lot accept हो जाएगा। दो से लेके साढ़े छह परसेंट में इसको इनडिफरेंट जोन कहते हैं। कंज्यूमर में एक्सेप्ट, कंज्यूमर में reject the lot depending upon the need. अपनी आवश्यकता के अनुसार वो निर्णय ले सकता है। ज्यादा भूखा है तो खा लेगा, नहीं भूखा है तो नहीं खाएगा। प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सेप्टेंस में ड्रॉप फ्रॉम 95%, तो ऐसे केस में देखो एक्सेप्टेंस की जो प्रोबेबिलिटी है पचानवे परसेंट से कहां गिर कर आ गई, दस परसेंट पर। तो यहां से लेके यहां तक आते आते एक्सेप्टेंस लॉट, लॉट के एक्सेप्ट होने की जो प्रोबेबिलिटी है, संभावनाएं हैं, पचानवे परसेंट से घटकर दस परसेंट रह गई। इसका मतलब क्या हुआ कि प्रोड्यूसर का रिस्क जो यहाँ पे पांच परसेंट था, यहां तक आते आते प्रोड्यूसर का रिस्क कितना हो गया, पिचानवे परसेंट, नब्बे परसेंट का प्रोड्यूसर का रिस्क हो गया कि लॉट रिजेक्ट हो ही जाएगा। अब अगर हम साढ़े छह के बाद गए अगर हम साढ़े छः के बाद गए यानी एल टी पी डी को क्रॉस कर लिया तो ये रिजेक्शन का जोन कहलाता है। और लॉट के एक्सेप्ट होने की जो संभावना है वो 10, देखिए ग्राफ नीचे उतर रहा है, यानी एल टी पी डी पे तो 10 है लेकिन उसके बाद और नीचे उतर जाएगा, यानी केवल लॉट के एक्सेप्ट होने की संभावना केवल 10% है और रिजेक्ट होने की संभावना 90% है। और उसके बावजूद अगर मान लीजिए लॉट एक्सेप्ट ही हो गया, कुछ ऐसा हुआ कि सैंपल में हमारे पास अच्छे वाले पीस नहीं है, अच्छे वाले पीस आ गए, खराब वाले पीस सैंपल में आए नहीं, जबकि सैंपल लॉट में साढ़े छः परसेंट डिफेक्ट हो, तो फिर इसे हम यहाँ पर कहेंगे 10% क्या है, 10% है कस्टमर का रिस्क, क्योंकि सैंपल में उसको अच्छे ही पीस हाथ में आ गए, खराब वाला पीस आया ही नहीं। So this is known as the consumers risk. So I hope कि आपको ये पूरा टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और आपकी किसी भी तरह की क्वेरीज हैं तो आप अपनी क्वेरीज जो है कमेंट पे लिख सकते हैं, जिससे कि मैं आपकी क्वेरीज को एड्रेस कर सकूं और उनकी क्वेरीज को आपको अगले लेक्चर्स में हो अगर आपकी क्वेरीज इकट्ठा हो जाएंगी तो एक अलग से वीडियो बन जाएगा आपकी क्वेरीज के लिए, ताकि उन क्वेरीज को मैं आपको एक एक करके सॉल्व कर सकूं। और इस चैनल को आप लोग पसंद करिए, इसको लाइक करिए और उसको शेयर करिए और इसको सब्सक्राइब करिए। यू विल बी गेटिंग आपको बहुत सारे नए नए लेक्चर, लेक्चर्स आपको इस चैप्टर में और Mechanical Engineering से सभी सब विषयों के मिलेंगे। So, uh, thank you for the day, thank you very much.